अगर हम किसी मागनेट के पास एक freely suspended मागनेट को रखें तो उसमें movement start हो जाएगा इस मागनेट की जगा अगर हम एक electro magnet रख दें और polarity change करते रहें तो वो भी गोल गोल घूमेगा इसी तरीके से यही principle है electric motor का इसी चीज़ को हम थोड़ा better बना देते हैं permanent magnets की बीच में हम एक coil रखते हैं तो यह coil में जैसी current flow होगा और current की polarity change होती रहेगी तो यह गोल गोल movement चलता रहेगा और यही इसी तरीके से motors काम करती है